दोस्तों, भोजपुर जिले में एक भाई और एक बहन, हिंदू सगे भाई बहन के बीच में सालों से प्रेम प्रसंग चल रहा था, समझ रहे हैं? और ये चलते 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 उस महिला को एहसास हुआ कि हम प्रेग्नेंट हैं, हम मां बनने वाली हैं। तो फिर इस डर से कि उनके माता-पिता और समाज तो मानेगा नहीं, तो उन सगे भाई बहनों ने भागकर मंदिर में शादी कर ली और सोचा कि अब हम सारी जिंदगी साथ रहेंगे। लेकिन जब लड़की घर से भागी तो लड़की के परिवार वालों ने अपने बच्चों की रिपोर्ट लिखवाई कि भैया हमारी बिटिया खो गई है, गायब हो गई है। अब उसकी धरपकड़ शुरू हो गई, यानी छापेमारी शुरू हो गई। इसकी जानकारी उनको जब पता चली, हिंदू भाई बहन को जिन्होंने आपस में शादी कर ली है ना, उनको जब ये बात पता चली तो भैया उन्होंने थाने में जाके पास के आत्मसमर्पण कर दिया, सरेंडर कर दिया। ये देखो जी, ये जो मेरा भाई है ये मेरा भाई नहीं, अब ये मेरा पति है। जिसके बाद से जब पूरा कांड पुलिस वालों ने सुना तो इंस्पेक्टर साहब ने ही माथा पकड़ लिया कि यार ये क्या हो रहा है, और दोनों पर केस करके लड़के को तो जेल में डाल दिया और लड़की को न्यायालय में पेश किया जा रहा है। उधर भोजपुर के गांव के लोगों का यह कहना है कि इसने समाज को कलंकित कर दिया है और हमारे नाम को और हिंदुत्व को भी कलंकित कर दिया है, लिहाजा इनको हम अपने गांव में अब घुसने नहीं देंगे। दोस्तों, अभी तक कार्रवाई जारी है और ये अंधभक्तों की औकात, औकात, फिर से बोल रहा हूं, औकात है। ये जितना दूसरों को बदनाम करते हैं उससे ज्यादा ये खुद जलील हो जाते हैं। इनके दिल में मुसलमानों के लिए इतनी नफरत है कि मुसलमानों को बर्बाद करने के चक्कर में, बदनाम करने के चक्कर में पूरे देश का ही बेड़ा गर्क कर दिया है। दोस्तों, इस पूरी रिपोर्ट के बारे में आपका क्या कहना है नीचे कमेंट में लिखना मत भूलिएगा। लाल बटन।